अपने चैनल पे 6.6 मिलियन मतलब 66 लाख सब्सक्राइबर कितने दिन में कर लिए? अब महीने के कितने कमा रहे हो? आखिर YouTube में आने का वजह क्या है? मतलब आपको कैसे मोटिवेशन मिला कि YouTube पे ये काम करना चाहिए? YouTube Shorts पे किस टाइप का कंटेंट चलता है? शॉर्ट्स वीडियो वायरल कैसे करें? ये बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है बट बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इतना वीडियोस रियली अपलोड करना चाहिए इसके बारे में कॉपीराइट क्लेम तो आपको डेफिनेटली कभी ना कभी मिला ही होगा।
बिल्कुल।
तो ये कॉपीराइट क्लेम अगर किसी को मिलता है तो उसको कैसे कोई ओवरकम कर सकता है? नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं दोस्तों? आज का वीडियो है ना, आज का पॉडकास्ट जो है बहुत ही ज़बरदस्त होने वाला है, क्योंकि आज मैं जिस यूट्यूबर से आपको मिलाने वाला हूँ, मात्र तीन महीने में इन्होंने अपने चैनल को स्काई रॉकेट की तरह ग्रो किया और आज के डेट में मध्य प्रदेश के टॉप फाइव यूट्यूबर्स में इनका नाम आता है। इन्होंने भाई ऐसा क्या कर दिया कि इनका चैनल मात्र तीन महीने में इतना ग्रो कर गया? आखिर इस ये किस तरह का वीडियो डालते हैं और खास ही इनका सीक्रेट सॉस क्या है दोस्तों, जो आपको जानना जरूरी है, जिससे आप भी सीख सकते हो अपने चैनल को ग्रो करने के लिए। तो दोस्तों मैं टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, ज़्यादा आपका टाइम नहीं लेना चाहूँगा, फटाफट इनको बुलाऊंगा और आपसे मुखातिब करता हूँ, आपसे बातें करवाऊंगा। दोस्तों मैं इन्वाइट करता हूँ नवीन भाई को। नमस्कार नवीन भाई, आप कैसे हैं?
Thank you so much भाई विकास भाई अपने चैनल पर बुलाने के लिए। बहुत अच्छा हूँ, आप कैसे हैं?
मैं भी बहुत अच्छा हूँ। दोस्तों दिवाली का उपलक्ष्य है, नवीन भाई बहुत ही जोरदार धमाका करने वाले हैं, क्योंकि आप इनके बारे में जब जानोगे ना सही में सॉफ्ट हो जाओगे। नवीन भाई, आपने अपने चैनल पे 6.6 मिलियन मतलब 66 लाख सब्सक्राइबर कितने दिन में कर लिए?
विकास भाई मैंने अपने चैनल पे 66 लाख सब्सक्राइबर्स मात्र 3 महीने में कर लिया।
मात्र तीन महीने में आपने 66 लाख सब्सक्राइबर कर लिया।
जी जी बिल्कुल।
क्या बात है दोस्तों। तो आपको भी समझ आ रहा है कि भाई आपको आपके सामने मैंने किनको लेके आया, डेफिनेटली सॉफ्ट हो रहे होंगे ना। इनके इनकम के बारे में भी जानोगे ना तो बहुत कुछ सॉफ्ट हो जाओगे, और इनकी लाइफस्टाइल के बारे में हम सारा कुछ बताने वाले हैं, ठीक है, सारा कुछ जानेंगे। नवीन भाई, आप अपने बारे में थोड़ा बताएं, अपने फैमिली बैकग्राउंड के बारे में बताएं, आप एक्चुअली क्या करते हैं?
भाई मेरा नाम है नवीन द्विवेदी और मैं मध्य प्रदेश के रीवा ज़िले से बिलोंग करता हूँ और मेरी फैमिली में मेरे पापा प्राइवेट टीचर हैं और मैं अभी बस यूट्यूब ही कर रहा हूँ।
अच्छा।
जी
अच्छा, तो आप क्या स्टूडेंट हो?
जी मैं कॉलेज स्टूडेंट हूँ, मैं अभी सेकेंड ईयर में हूँ।
सेकेंड ईयर है। तो दोस्तों मात्र ये उन्नीस साल के हैं, राइट, कॉलेज स्टूडेंट है, सेकेंड ईयर में पढ़ रहे हैं और अभी इतना ज़बरदस्त ग्रोथ इन्होंने दिया है।
जी
तो आप समझ रहे हो ना कितना, मतलब अगर आप में डेडिकेशन है, आप में करने की इच्छा है, तो भाई कुछ भी हो सकता है, कुछ भी क्रैक किया जा सकता है, ठीक है। तो ये एक एकदम नवीन भाई जो है ना, एकदम सेट एग्जाम्पल है इसके लिए।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो नवीन भाई, यूट्यूब ही क्यों? आखिर यूट्यूब में आने का वजह क्या है? मतलब आपको कैसे मोटिवेशन मिला कि यूट्यूब पे ये काम करना चाहिए?
भाई बात है लॉकडाउन की। लॉकडाउन के पहले मेरे पास एक जियो का फ़ोन था, घर में था, तो मैं उसमें देखा करता था वीडियोस, तो मुझे उसमें काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग चीज़ें दिखती थी। मुझे लगता था कि यार काश मेरे पास एक फ़ोन होता तो मैं भी वीडियोस बनाता। फिर लॉकडाउन के टाइम पे मुझे एक फ़ोन दिलाया गया, पापा ने दिलाया ऑनलाइन स्टडी के लिए।
अच्छा।
तो मैं जब फ़ोन आया मेरे पास तो मैं उसमें पढ़ाई लिखाई तो कम ही करता था, लेकिन यूट्यूब पे ज़्यादा फोकस करता था।
तो मतलब वो डिज़ायर था अंदर से कि हाँ यार एक दिन, एक ना एक दिन यूट्यूबर बनना है मुझे भी। तो मैं तीन साल से कर रहा हूँ, काफ़ी चैनल मेरे फेल हुए और दो तीन चैनल मेरे डिलीट हुए, लेकिन मैंने छोड़ा नहीं, हार नहीं मानी, लेकिन लगा रहा, तो आज फाइनली तीन साल बाद सक्सेस मिल गई मुझे।
ओके ओके, मतलब तीन साल इन्होंने कड़ी मेहनत की दोस्तों, उसके बाद आज इनको सक्सेस मिला है। बहुत सारे यूट्यूबर्स ऐसा करते हैं कि कुछ वीडियोस डालते हैं, अपलोड करते हैं, यार व्यूज़ नहीं आया, क्विट कर जाते हैं। नहीं भाई, क्विट नहीं करना। यहाँ पे एग्जांपल है, तीन साल से भाई मेहनत की है, तब आज इन्होंने तीन महीने में छियासठ लाख सब्सक्राइबर पाया।
जी बिल्कुल,
तो आपको क्या है ना, आपको मेहनत करना पड़ेगा। आप छोड़ के चल जाओगे ना, आप सोचोगे कि भैया चार पांच वीडियो, दस वीडियो, बीस वीडियो कर लिए, एक महीना काम कर लिए, एकदम टॉप मार के एकदम आसमान में चढ़ जाओगे। नहीं हो सकता, कभी नहीं हो सकता।
बिल्कुल नहीं हो सकता। मेरे साथ काफ़ी दोस्तों ने स्टार्ट किया था, मेरे साथ ही यूट्यूब स्टार्ट किया था, लेकिन उनका नया नया जुनून था तो वो तीन चार महीने में स्किप कर दिए, लेकिन मैंने स्किप नहीं किया, मैं करता गया करता गया। मुझे पता था कि एक ना एक दिन जरूर सक्सेस मिलेगी, तो मैं करता गया और फाइनली तीन साल बाद मुझे वो मुकाम मिला।
सही बात है, तीन साल बाद ऐसा मुकाम मिला भाई कि भाई आज एमपी के टॉप फाइव यूट्यूबर्स में एक है, राइट? मैं सही बोल रहा हूँ, राइट?
जी जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
चलिए, क्या सही बात है। तो नवीन भाई, आपकी जो 6.6 मिलियन की जर्नी है उसके बारे में कुछ बताना चाहेंगे?
भाई जैसे मैंने तीन साल से यूट्यूब किया तो मुझे काफ़ी एक्सपीरियंस हो चुका था कि शॉर्ट्स वीडियो किस तरीके से वायरल करते हैं, यूट्यूब का एसईओ कैसे करना है, अपना चैनल ग्रोथ कैसे करना है, चैनल को सर्च में कैसे लाना है, बहुत सारी चीज़ें मैंने सीख ली थी तीन साल में फेल होते होते। तो फिर फाइनली मैंने इस चैनल की जर्नी स्टार्ट की थी इसी अप्रैल में, एक अप्रैल को मैंने इसमें पहली वीडियो अपलोड की थी और देखते ही देखते मैंने मात्र तीन महीने में साठ लाख सब्सक्राइबर कर लिए। मेरे एक, एक महीने में एक लाख सब्सक्राइबर हुए थे और अगले दो महीने में मैंने पूरा साठ लाख सब्सक्राइबर कर लिए। जी।
जी हाँ, गजब की बात है, गजब का बात है। तो भाई एक बात बताइए कि YouTube Shorts पे किस टाइप का कंटेंट चलता है?
YouTube Shorts में यूनिक कंटेंट चलता है। अगर आप में है कुछ यूनिक, अगर आप कुछ यूनिक दिखा सकते हैं, चाहे आपकी वॉइस में यूनिक हो, एडिटिंग यूनिक हो, क्योंकि जो लोग बना रहे हैं, जैसे मान लीजिए कोई भी कंटेंट लोग क्रिएट कर रहे हैं तो एक ही कंटेंट में काफ़ी सारे क्रिएटर भर चुके हैं, तो आपको कुछ ना कुछ यूनिक करना पड़ेगा अलग दिखने के लिए। जब आप अलग दिखोगे तो ही लोग आपको देखेंगे, सब्सक्राइब करेंगे, आपको देखेंगे, तो ही आपका फ़ायदा होगा उसमें।
ओके ओके, मतलब आपको यूनिक कंटेंट हमेशा कुछ यूनिकनेस दिखाने की ज़रूरत है जो लोग पसंद करें, जो देखे और उससे इंटरेक्ट, अपने इमोशन को, अपने आप को कनेक्ट कर सके, तभी आपका वीडियो कंटेंट चलेगा, राइट?
जी बिल्कुल बिल्कुल।
तो यहाँ पे एक क्वेश्चन और आता है नवीन भाई कि शॉर्ट्स वीडियो वायरल कैसे करें। ये बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है बट बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लोग अगर सच बताओ तो यूट्यूबर्स जो नए नए आते वो सबसे पहला वीडियो यही देखते हैं कि भैया वीडियो वायरल कैसे करें, राइट?
हम्म, हम्म, जी।
तो शॉर्ट्स वीडियो वायरल कैसे किया जाता है ये बताइए।
अ, अ, भाई इसमें तो शॉर्ट्स वीडियो वायरल करना तो उतना मुश्किल नहीं, लेकिन जो शॉर्ट्स में जीरो व्यू वाली प्रॉब्लम होती है, क्योंकि बहुत लोगों के तो व्यूज़ ही नहीं आते, तो वो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। तो वो मैंने अपने चैनल पे ऑलरेडी बता चुका हूँ मैं, जो मेरा नया चैनल आपको पता होगा Creatornaveenn, उस पर मेरी वीडियो आ चुकी है जीरो व्यू प्रॉब्लम सॉल्व वाली। तो अगर आप वो देखते हैं तो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी। लेकिन मैं यहाँ पे बताना चाहूँगा, अगर आपको अपनी वीडियोज़ वायरल करनी है शॉर्ट्स वीडियो, तो सबसे ज़्यादा इसमें मैटर करता है आपकी कंसिस्टेंसी। अगर आप एक ही कॉन्टेंट डेडिकेशन के साथ लगातार डेली बना रहे हैं तो डेफिनेटली यूट्यूब खुद आपकी वीडियो को वायरल करेगा।
जी।
तो आ, आ, भाई इसका कोई टाइम है, कितना वीडियोस डेली अपलोड करना चाहिए, इसके बारे में थोड़ा बताइए।
भाई मेरे हिसाब से क्योंकि यूट्यूब एक दिन में आपकी तीन वीडियो का नोटिफिकेशन हर सब्सक्राइबर्स को भेजता है, तो मेरे हिसाब से आपको एक दिन में तीन वीडियो अपलोड करनी चाहिए और एक आपको फिक्स टाइम भी रखना चाहिए क्योंकि टाइमिंग बहुत ज़्यादा मैटर करती है। अगर मान लीजिए आपने आज सात बजे अपलोड की, कल आठ बजे कर रहे हैं, परसों नौ बजे, तो ऐसा नहीं चलेगा। अगर आपने आज सात बजे अपलोड की तो कल भी सात बजे ही करिए, परसों भी सात बजे करिए, तो आपकी वीडियो में काफ़ी ज़्यादा अच्छा रिजल्ट देखने को आपको मिलेगा।
ओके, मतलब आप बोल रहे हो कि दिन में तीन वीडियो अपलोड करना चाहिए, इसका कोई टाइमलाइन है, सुबह, दोपहर, रात या शाम, इस टाइप का?
जी। नहीं नहीं, वो वो आपको बनाना है। आप जिस भी टाइम पे अपनी वीडियो डेली अपलोड करेंगे वही आपके चैनल की टाइमिंग बन जाएगी। ऐसा कुछ नहीं कि मैं आपको बता दूं कि रात के एक बजे अपलोड करो तो वीडियो वायरल होगी, ऐसा कुछ नहीं है। आप डेली जिस टाइम पे अपलोड करेंगे वही आपकी वीडियो की टाइमिंग बन जाएगी और आपका चैनल उसी टाइम पे बूस्ट करेगा।
तो दोस्तों यहाँ पे आ, भाई के हिसाब से टाइम उतना मैटर नहीं करता, आपको अपना खुद का टाइम सेट करना है वीडियो अपलोड करने के लिए।
बिल्कुल।
अगर आप मॉर्निंग के आठ बजे करो तो डेली आपको आठ बजे करना है, शाम के चार बजे करो तो डेली चार बजे करना, सात बजे का कर रहे हो तो सात बजे कर रहे हो तो आपको रेगुलर वही करना है। बट मेरा प्रीफरेबल, सिंस मैं डिजिटल मार्केटिंग में हूँ और लगभग बारह तेरह साल से मैं देख रहा हूँ, बहुत सारे अपने कंपनी क्लाइंट्स के लिए मैंने काम किया है। मैंने देखा है दोस्तों कि इवनिंग का समय जो होता है मात्र जो कि पाँच से लेके नौ बजे के जो पीरियड होता है, इस समय आप कंटेंट हंड्रेड परसेंट अपलोड कीजिए। इस समय क्या होता है, लोग है ना ज़्यादा यूट्यूब पे अवेलेबल होते हैं, जिसके वजह से क्या है आपको चांसेस ज़्यादा मिलता है आपका वीडियो नोटिस होने का। यहाँ पे दूसरा चीज़ मैं आपको और भी बताना चाहूँगा, स्टार्टिंग का वीडियो का पाँच सेकंड या सात सेकंड जो होता है ना, बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। यहाँ पे आपको एक हुक जनरेट करने की जरूरत है। अब ये आप बोलोगे हुक क्या होता है? भाई हुक वो होता है कि आप जब वीडियो को देख रहा है ना तो इंटरेस्ट कहाँ पे जाग रहा है, ये पाँच सेकंड पे ही इंटरेस्ट जागेगा।
बिल्कुल बिल्कुल।
अगर वो पाँच सेकंड पे अगर इंटरेस्ट नहीं जागा तो भैया क्या करेगा, कोई भी यूट्यूबर क्या करेगा, आपका वीडियो को स्किप करके नेक्स्ट में चला जाएगा, जो भी आपको वीडियो देख रहा है।
बिल्कुल।
तो पाँच सेकंड में आपको ऐसा कुछ इंटरेस्टिंग करना है, ऐसा कुछ लेके आना है जो कि बंदा जो देखे ना वो रुक जाए, थम जाए वहीं पे, ठीक है। जैसे भाई का वीडियो देखोगे तो इस स्टार्टिंग का जो पाँच सेकंड है ना, वो आप देखोगे ना, आपको रुकोगे ही रुकोगे, आपको रुकना ही है।
जी बिल्कुल।
पाँच सेकंड देख लिए तो उसके बाद ही आप क्या है आगे का वीडियो देखते हो, जिस वजह से आज ये छियासठ लाख सब्सक्राइबर तक पहुंच पाए। तो ये चीज आपको ध्यान रखना है कि सबसे पहला क्या है, आपको पाँच सेकंड के अंदर में एक हुक जनरेट करना है। हुक जनरेट करने के बाद आपको ये ध्यान रखना है कि आप कंसिस्टेंटली काम करें। डेली आप वीडियो अगर दो कर रहे हो तो दो डेली डालिए, तीन डाल रहे हो तो तीन डेली डालिए। एक कंटिन्यू एक प्रॉपर टाइमलाइन आपको सेट करना है कि अगर आप सुबह आठ बजे डाल रहे हो तो आठ बजे डालिए, चार बजे डाल रहे हो चार बजे कीजिए, या शाम के छः बजे करो तो छः बजे कीजिए। मतलब ये टाइम आपको फिक्स कर देना है। और भाई यूट्यूब शेड्यूलर का यूज़ करो ना, यूट्यूब पे वीडियो तो आप शेड्यूल कर सकते हो, तो जो कि वीडियो बना लो एक साथ में।
बिल्कुल, हाँ, वो एकदम बहुत ही सही तरीका है। अगर आप वीडियो शेड्यूल कर देते हो तो आपकी वीडियो एकदम फिक्स टाइम पे जाती है, तो वो एक बहुत ही बेस्ट फीचर है सारे शॉर्ट्स क्रिएटर के लिए।
राइट करेक्ट
जी बिल्कुल।
राइट राइट राइट। तो आपको 10 15 20 वीडियो एक दिन में बनाना बना लो, कोई फर्क नहीं पड़ता। बट क्या करना है, आप प्रॉपर टाइम पे सेट कर लो, वीडियो अपने आप पोस्ट हो जाती है, आपको कोई मेहनत करने की जरूरत है, पूरा ऑटोमेशन का काम हो रहा है। राइट भाई आप कंटेंट रिसर्च कैसे करते हो, इसके बारे में बताइए।
जी बिल्कुल। अ, मैं मैंने स्टार्टिंग में तो काफ़ी सारी टूल्स का यूज़ किया, जैसे यूट्यूब पे होता है का मतलब ऑटोमेटिक, जैसे एक ऐप है टैग you करके, उसमें आपको कंटेंट रिसर्च, आजकल तो एआई का ज़माना है तो आप एआई पे कंटेंट रिसर्च कर सकते हो, लेकिन मैं अब रिसर्च नहीं करता, मेरे दिमाग में ऐसे ही आता जाता है मुझे क्या बनाना है।
हम्म।
जैसे लॉन्ग वीडियो के लिए काफ़ी सारे यूट्यूबर्स कमेंट करके पूछते हैं कि भाई हमें शॉर्ट्स वीडियो पे भी वो नहीं आ रहा है, जीरो व्यू वाली प्रॉब्लम, सब्सक्राइबर नहीं बढ़ रहा है, कॉपीराइट क्लेम आ जा रहा है, तो वो टॉपिक मुझे मिल जाता है तो मैं ऑटोमेटिक मतलब वो सारी वीडियो वीडियो बना देता हूँ। लेकिन शॉर्ट्स के लिए मुझे कंटेंट फाइंड नहीं करना पड़ता। एक चैनल है फाइव मिनट क्राफ्ट करके, मैं वहाँ से वीडियो लेता हूँ और उस पर वॉइस ओवर करता हूँ, उस पर एडिटिंग करता हूँ और अपलोड कर देता हूँ, और वो एकदम सही तरीका, क्योंकि वो लोग कॉपीराइट स्ट्राइक आपको नहीं देते। क्लेम आ सकता है किसी किसी वीडियो पर, लेकिन मैंने क्लेम हटाने का भी तरीका मैं अपने वीडियो में बताऊँगा, लेकिन कॉपीराइट स्ट्राइक नहीं आता उनकी तरफ से।
भाई Creatornaveenn का जो चैनल है आप डेफिनेटली उसको सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि भाई जो है ना शॉर्ट्स वीडियो वायरल कैसे करते हैं, मतलब उसका जो है ना जीरो टू मिलियन का जो जर्नी होगा, ठीक है, वो कैसे कर सकते हो, इसके बारे में भाई हर कुछ बताएंगे अपने चैनल पे, तो वो चैनल डेफिनेटली सब्सक्राइब कर लेना, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। राइट भाई आप, आप ये बताइए कि अगर कोई शॉर्ट्स चैनल स्टार्ट करना चाहता है, ठीक है, तो वो निश कैसे डिसाइड करे, किस तरह से वो कैटेगरी डिसाइड करे कि इस कैटेगरी पे काम करने से बेहतर होगा, आ, उसका चैनल ग्रो कर सकता है, आ, इसके बारे में।
जी जी बिल्कुल। हम्म। विकास भाई, ये तो अपने इंटरेस्ट पे आता है कि जिसमें आपको इंटरेस्ट हो, क्योंकि अगर आपको कोई भी चीज़ पसंद है तो वो आप बहुत टाइम तक कर सकते हो। अगर आपको मान लीजिए आपकी वीडियो वायरल नहीं हो रही तो भी आप कर सकते हो कि चलो मुझे मज़ा आ रहा है ये चीज़ करने में। तो मैं तो आपको पहले यही सजेस्ट करूँगा कि जो भी आपको पसंद हो, मतलब जो आपको आता हो, जो लोगों को भाता हो, जो मार्केट चाहता हो, जब इनका कॉम्बिनेशन बन जाता है तो बहुत पैसा आता है, ये चीज़ सच है। तो आपको वही चीज़ देखनी है कि आपको क्या पसंद है और लोग क्या देखना पसंद कर रहे हैं, तो आपको यही देखना है। और नीच सेलेक्ट करने के लिए ज़्यादा कुछ मेहनत नहीं करनी पड़ती, आप ऑलरेडी यूट्यूबर्स को फॉलो करते हैं, देखते हैं कौन क्या बना रहा है, तो जो भी नीच आपको पसंद है आप उस पर वीडियो बना सकते हैं और सारे कंटेंट चलते हैं, बस क्रिएटर सही होना चाहिए।
दोस्तों भाई ने तो सीक्रेट बताया, इसके अलावा मैं आपको और बता दे रहा हूँ, गूगल ट्रेंड्स का यूज़ कर सकते हैं। गूगल ट्रेंड्स पे जाइए, वहाँ पे कोई भी जो हॉट टॉपिक्स होता है वो सेक्शन में जाके आप देख सकते हो, वहाँ पे आपको ट्रेंडिंग जो न्यूज़ होता है, ट्रेंडिंग टॉपिक्स होते हैं वो मिल सकते हैं। उसके बेसिस पे आप अपना कैटेगरी या निश डिसाइड कर सकते हो जिस पे आप अपना चैनल बना सकते हो, ठीक है। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन जो नवीन भाई से मैं पूछना चाहूँगा कि भाई जो मोनेटाइजेशन का क्राइटेरिया है, ठीक है, यूट्यूब का, वो अगर कोई बंदा अगर क्रॉस करना चाहे तो कैसे कर सकता है? चार हज़ार घंटे का जो वॉच टाइम है या और 60 लाख एलिजिबल व्यूज़ जो यूट्यूब माँगता है और हज़ार सब्सक्राइबर्स माँगता है, ये कैसे पॉसिबल है कंप्लीट करना?
जी। भाई देखिए, अगर आप शॉर्ट्स वीडियो बना रहे हैं तो उसमें तो आपको एक हज़ार सब्सक्राइबर तो हर क्राइटेरिया में चाहिए, लेकिन शॉर्ट्स में ये है कि आपको एक करोड़ व्यूज़ चाहिए, मतलब टेन मिलियन। तो मेरे हिसाब से अगर आप शॉर्ट वीडियो बनाते हैं तो बहुत जल्दी मोनेटाइज हो जाएगा आपका चैनल, क्योंकि शॉर्ट वीडियो बहुत जल्दी बूस्ट होती है, बट आप आपका कंटेंट सही होना चाहिए। लेकिन अगर आप लॉन्ग वीडियो बनाते हैं तो लॉन्ग वीडियो के लिए कंटेंट आपको फाइंड करना पड़ेगा, और ऐसा कंटेंट जो लोग पूरा देखें तभी आपका चार हज़ार घंटे का वॉच टाइम कंप्लीट होगा। क्योंकि मैंने खुद ने काफ़ी चैनल्स पे काम किया लॉन्ग चैनल्स पे, लेकिन मेरा सब्सक्राइबर तो कंप्लीट कर लेता था मैं, लेकिन वॉच टाइम में बहुत दिक्कत आती थी। मेरे में किसी किसी में अभी भी चैनल पड़े हुए हैं मेरे, जिनमें किसी में दो हज़ार कंप्लीट है, किसी में तीन हज़ार कंप्लीट है, लेकिन मैंने उन चैनल को छोड़ दिया क्योंकि उसमें मैंने एक साल से ज़्यादा दिया था। तो मेरे हिसाब से अगर आपको यूट्यूब पे पैसे कमाना तो पहले शॉर्ट वीडियो बनाओ, शॉर्ट से अपना चैनल ग्रो करो, उसके बाद लॉन्ग पे आ जाओ, तो फिर बहुत जल्दी आप कर सकते हो कुछ भी। जी।
ओके, मतलब आप बोल रहे हो कि सबसे पहले आप शॉर्ट्स पे वीडियो डालना शुरू करो, जिस भी कैटेगरी पे काम कर रहे हो, उसके बाद आप क्या कर सकते हो, उसको लॉन्ग वीडियो में कन्वर्ट कर सकते हो ग्रेजुअली, राइट?
जी जी बिल्कुल। बिल्कुल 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 सही।
जिस जिससे आपका शॉर्ट्स में व्यूज़ तो आ ही रहा है, बट लॉन्ग में भी व्यूज़ आना शुरू हो जाएगा, क्योंकि आपके पास एक डेडिकेटेड ऑडियंस हो जाएगा।
बिल्कुल।
डेडिकेटेड ऑडियंस हो जाने की वजह से लोग क्या है ना, आपको फॉलो करना शुरू कर देंगे, आपका वीडियोस देखना शुरू कर देंगे, राइट? भाई आ, आपसे एक और क्वेश्चन है मेरा जो कि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
जी।
कॉपीराइट क्लेम तो आपको डेफिनेटली कभी ना कभी मिला ही होगा, तो ये कॉपीराइट क्लेम अगर किसी को मिलता है तो उसको कैसे कोई ओवरकम कर सकता है?
बिल्कुल। भाई कॉपीराइट क्लेम देखिए आपको जैसे मान लीजिए आप कॉपी पेस्ट वीडियो बना रहे हैं तो उसमें तो आना स्वाभाविक सी बात है, किसी किसी वीडियो पर आ जाएगा, लेकिन मेरे पास उसको हटाने का एक बहुत ही बहुत ही मस्त तरीका पता है जो अभी तक शायद किसी को नहीं पता है। तो मैं वो चीज़ अपने Creatornaveenn वाले चैनल पे लाऊंगा पूरा डिटेल में, लेकिन मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ कि मान लीजिए आपकी वीडियो पर कॉपीराइट क्लेम आ रहा है तो आपको एडिटिंग में कुछ खेल करना पड़ता है जो कि मुझे बहुत अच्छे से आता है।
ओके, फिर भी आप थोड़ा सा अगर जिस्ट में शॉर्टकट में बताना चाहे कि कॉपीराइट क्लेम कैसे हट सकता है, थोड़ा सा अगर आइडिया दे दे तो बहुत अच्छा।
जी। कॉपीराइट क्लेम जैसे मान लीजिए जैसे आपको में कॉपीराइट क्लेम आया तो आप उसको क्रोम ब्राउज़र पे जाके चेक कर सकते हैं कि किस पार्ट का कॉपीराइट क्लेम आया है। तो सेम आप उसी पार्ट पे जिस भी ऐप से जिस भी उस पर सॉफ्टवेयर पे एडिटिंग करते हो आप उसी सॉफ्टवेयर पे जाइए और जितनी वीडियो पर आपका कॉपीराइट क्लेम आया जितने पार्ट पे, उस पार्ट पे आपको एक इफेक्ट लगाना है, प्लस उसका जो भी वॉल्यूम है, जो भी उसकी वॉइस है उसको थोड़ा हटा दीजिए या फिर कट कर दीजिए, जो भी आपने साउंड इफेक्ट लगाया है उसको हटा दीजिए और आप एडिटिंग में तीन ट्रांजेक्शन लगा दीजिए। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपका कॉपीराइट क्लेम चुटकियों में हट जाएगा।
क्या बात है। तो सबसे पहले आपका कॉपीराइट क्लेम आता है तो जिस भी पार्ट में आता है यूट्यूब तो ऑलरेडी बता देगा कि इतना से इतना सेकंड में आपको कॉपीराइट क्लेम आया, तो या तो आप कट करके वो पोर्शन को हटा सकते हैं, अगर नहीं हटाना चाहते, आप चाहते हो कि आपको लग रहा है कि बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है, तो आप वहाँ पे क्या है कुछ ट्रांजेक्शन का यूज़ कर सकते हो, कलर कॉम्बिनेशन चेंज कर दो स्क्रीन का, इसके अलावा वॉइस को मॉड्यूलेशन करना है, राइट?
जी बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल।
वॉइस मॉड्यूलेशन करने के बाद ये प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाएगा।
जी।
बट क्या है दोस्तों, ये बहुत ही स्मार्टली करना पड़ेगा, क्योंकि आप मैंने भी बहुत सारे वीडियोस बना के दिखाए हैं पहले भी, आपको समझ नहीं आया बट आपको स्मार्ट भी करना होगा। अगर इस वीडियो पे अगर आप बहुत सारा लाइक्स मतलब 500 लाइक्स अगर दे देते तो भाई को मैं फिर से इनवाइट करूंगा अपने चैनल पे, और भाई आपको लाइव करके सारा कुछ बताएंगे कि किस तरह से कॉपी कॉपीराइट क्लेम जो आता है, सेक्शन आता है, वीडियो एडिटिंग कैसे करते हैं भाई, ये सारा कुछ भाई से मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर इस वीडियो पे 500 लाइक्स मिल जाता है तो प्लीज़ आप वापस आइएगा और एक वीडियो डेडिकेटेड करके बताइएगा, सो that मेरे ऑडियंस को और आप सबको सीखने को मिल जाए।
जी बिल्कुल भाई,
भाई एक स्टैब्लिश यूट्यूबर से अगर सीखने मिलेगा तो बहुत मज़ा आएगा।
बिल्कुल विकास भाई, बिल्कुल मैं आऊँगा, फिर से आऊँगा।
हाँ थैंक यू भाई, थैंक यू भाई, आपने इतना बोल दिया, मेरे लिए भी बहुत है और मेरे ऑडियंस के लिए भी बहुत है।
जी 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 विकास भाई।
भाई आप फाइनली एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन सब कोई पूछता है, अब महीने के कितने कमा रहे हो?
भाई मैं महीने की मेरी पहली पेमेंट आई थी जब मैंने यूट्यूब स्टार्ट किया था। हालांकि जैसे मैंने आपको पहले ही बताया, मैंने 3 साल पहले ही काम किया था, तो मुझे काफ़ी कुछ एक्सपीरियंस मिल चुका था। मुझे पता चल गया था कि आखिर यूट्यूब पे काम कैसे करूँगा तो जल्दी से जल्दी पैसे मिलेंगे। तो मैंने उसी ट्रिक को फॉलो किया और जब मैंने ये वाला चैनल स्टार्ट किया 1 अप्रैल को, तो मेरी मात्र 3 महीने में पेमेंट आ गई थी मेरी। तो मेरी पहली पेमेंट थी 60,000 से ज़्यादा थी, और आपको पता है मेरी दूसरी पेमेंट आने से पहले मेरा चैनल डिलीट हो गया था। तो फिर मैंने 2 महीने का प्रोसेस उसमें उसमें चला गया, मैंने अपना चैनल वापस लाया, उसके बाद मेरी दूसरी पेमेंट आई तो वो थी मेरी 1 लाख से ज़्यादा।
क्या बात है, इसका पेमेंट प्रूफ दे सकते हैं भाई आप जो क्लेम?
जी बिल्कुल, मैं आपको स्क्रीनशॉट सेंड कर दूंगा, आप दिखा देना ऑडियंस को।
क्या बात है, देखो यहाँ पे पेमेंट का प्रूफ भी दे रहे हैं कि भाई आ, इतना पैसा आया था साठ हज़ार और कितना एक लाख से ज़्यादा पेमेंट आया था। ये दो पेमेंट प्रूफ भाई मेरे को स्क्रीनशॉट भेज देंगे, आप देख लेना, तब तो भरोसा कर लोगे कि भाई भाई जो है एकदम जेन्युइन काम कर रहे हैं।
जी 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 बिल्कुल बिल्कुल।
तो फाइनली भाई ये मेरा लास्ट क्वेश्चन है आपसे, वीडियो काफ़ी लंबा हो रहा है।
जी जी।
लास्ट क्वेश्चन ये है कि अगर कोई अपने कैरियर स्टार्ट करना चाहता है इस यूट्यूब शॉर्ट्स के पे या यूट्यूब पे कैरियर स्टार्ट करना चाहता है तो आप उसके क्या सजेशन दोगे?
विकास भाई, मैं सारे यूट्यूबर्स को यही बोलना चाहूँगा कि अगर आप यूट्यूब चैनल स्टार्ट करना चाहते हैं तो पहले एक कैटेगरी डिसाइड कीजिए। और सबसे मेन मैं आपको ये बोलूँगा कि आप अपने घर वालों से इसकी हेल्प मत लेना, क्योंकि अगर आप घर में जाके बोलते हो कि पापा पापा मुझे यूट्यूब स्टार्ट करना है तो कभी कोई सपोर्ट नहीं करेगा। तो आप पहले एक बेस बना लो अपना, जिससे कि आप घर वालों को बताओ कि मैं ये करना चाहता हूँ तो लोग आपको सपोर्ट भी करें। तो मैं यही बोलूँगा कि पहले आप इस चीज़ के ध्यान दो। और दूसरी चीज़, अगर आपको कंटेंट नहीं मिल रहा है, टॉपिक नहीं मिल रहा है, किस टॉपिक पे बनाना है वीडियो, तो मेरे इस वाले चैनल पे जिसमें मेरे 60 लाख सब्सक्राइबर्स हैं, इस पर मैंने ऑलरेडी वीडियो डाल चुका हूँ मैं आपके कंटेंट के ऊपर कि आपको किस कैटेगरी में किस कंटेंट पे काम करना चाहिए। तो अगर आप वो वीडियो देखते हैं तो आपको डेफिनेटली बहुत हेल्प मिलेगी।
सही बात है। तो आपको यहाँ पे क्या है भाई कि अगर आप लाइफ में काम स्टार्ट करना चाहते हैं, यूट्यूब पे काम स्टार्ट करना चाहते हो, तो आपको कुछ करना नहीं है, चुपके चुपके काम स्टार्ट कर लो, ठीक है। एक स्टैब्लिश पोजीशन पे लेके आ जाओ, चैनल मोनेटाइज करो, कुछ रेवेन्यू आ जाएगा ना, तो घर वाले भी बोलेंगे भाई बेटा कमा रहा है तो डेफिनेटली कुछ अच्छा कर रहा है, तो लगे रहो भैया, ठीक है।
जी
तो ये आपको करते रहना है, ठीक है। तो दोस्तों आई होप आपको ये वीडियो देख के बहुत मज़ा आया होगा, बहुत कुछ आपने सीखा होगा, बहुत कुछ नया जाना होगा।
और उम्मीद करता हूँ कि अगर आप इसमें 500 क्या लाइक्स दे देते हो तो भाई को मैं वापस अपने चैनल पर बुलाऊंगा, जिसमें हम लोग एक लाइव एडिटिंग सेशन स्टार्ट करेंगे, जहाँ पे भाई आपको पूरा वीडियो एडिटिंग करके भी बताएंगे और प्लस वीडियो अपलोड कैसे करते हैं वो भी करके बताएंगे। तो ये बहुत ही ज़बरदस्त सेशन होगा। तो इसलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि फटाफट जल्दी से 500 लाइक्स कर दो इस वीडियो पे, और फिर से एक नया पॉडकास्ट आपके भाई के साथ मैं लेके आ जाऊंगा आपके लिए एक्सक्लूसिवली। फिर मिलूंगा दोस्तों एक नए टॉपिक, नए सब्जेक्ट के साथ, एक नए पॉडकास्ट के साथ और नई एडिटिंग के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।